सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो गढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटुब चैनल निमी जी नेटपेर दोस्तो आपने यूजी सी नेटपेपर फर्ष्ट में इस तरह के काफी कोशन देखे हुए होंगे जिसमें ऐसे होता कि सभी कुति सतंधारिये कोई बिल्ली कुता नहीं है इनके बेस पे हमें एक निस्करष निकालना होता है तो ये जो कोशन होते हैं दोस्तो हर बार कोशन पेपर में आते हैं तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बिल्कुल असाने से केल और केल दस सैकेंड वे ये कोशन किस तरह से आप कर सकते हैं और अच्छे मार्क से लेकि आ सकते हैं तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों अगर आप चाहे तो हमारा पेड वाट्सप ग्रूप भी जोइन कर सकते हैं इसमें हम आपको 10 यूनिट पीडियेफ स्टडी नोट्स दे रहे हैं इसके लावा 2012 से ले से पहले हमें वेन डायग्राम के बारे में पता होना चाहिए और एक चीज़ और बता दू कि यह जो कोशन है दोस्तों आप काफी तरह से कर सकते हैं और भी कई तरीके हैं उन से भी कर सकते हैं लेकिन हम आपको वेन डायग्राम से किस तरह से कोशन करना वो बताएंगे तो वेडीड डायेगरम के बारे में हमने में पहले वीडेओ बनाइए उसमें काफी कुछ बताने वाले हैं आधि जो वेड डायेगरम होता है वो टीन रुप से तीन सरकल होते हैं उसके अंदर लेकिन रहती हम समझने के लिए दो सरकल का भी यूज़ करेंगे देखे जो वेंड डायग्राम होता है वो काफी तरह का हो सकता है सबसे पहले देखते इसका टाइप वन यानि कि दो जब हमें सरकल दीवे होते हैं तो उसमें किस तरह का संबंध हो सकता है यह देखे पूर्णत संबंध पूर्णत संबंध यानि कि कम्प्ल क्पलेटली पुरुस है। vetasya कि way नहीं हो सकते लेकिन जितने हुआ मैम है हो हमारे पुरुस होंगे。 होंगे तो टाइप वन यह हो गया टाइप टू आता है दोस्तों इसके अंदर कि आंसिक रूप से संबंध है यानि कि कुछ हद तक रिलेटिव अब देखे इसके अंदर इनने दो सरकल दिये एक पुरुस का दिया और एक वकील का दिया है तो यहां से आप देख सकते कि कुछ जो पुरुस हो क्या है वकील है और इसमें हम कह सकते कि जो कुछ पुरुस होते वो वकील होते लेकिन सभी के सभी पुरुस वकील नहीं होते और सभी के सभी वकील जो होते वो पुरुस नहीं होते क्योंकि वकील है वो लेडिज भी हो सकती है और तीसरा इसके अंदर यह आ है और वकील है दोनों के दोनों अलग है और काफी बार ऐसा भी होता है कि डोक्टर और वकील दोनों भी हो सकते एक आदमी के अंदर दोनों गुन भी हो सकते लेकिन यहां पर हमने दिखाया है कि कुछ व्यक्ति ऐसे जो केवल और केवल डोक्टर है और कुछ वेक्ति ऐसे जो केवल और केवल वकील है तो इस तरह से इन में कोई भी संबंद नहीं है तो उसको इस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे तो और इसमें मैं आपको live question भी करके दिखाऊंगा पीछे जो आज के हमारे paper के अंदर है वो सभी old question आपको करके दिखाऊंगा अब देखे तीन के अंदर क्या होता है जब एक समुच्चे दूसरे से तथा दूसरा तीसरे से संबंधित हो अब तीन के अंदर हो सकता एक दूस होती है और minute के अंदर second होती है जो second होती है जितनी भी second होती है दोस्तों वो घंटे के अंदर include होती है और फिर जितनी भी minute होती है वो घंटे के अंदर include होती है लेकिन हम ऐसे नहीं कह सकते कि minute के minute second के अंदर include होता है नहीं ये बात हम नहीं कह सकते जैसे कि अगर हम ये कह द नहीं कह सकते कि कितनी मिनट होगी हाँ वैसे scientific रूप से निकाले mathematical रूप से निकाले तो वो निकले वो चीज अलग है निकल normal भासा में हम नहीं कह सकते कि second के अंदर मिनट आती है तो इस तरह से ये तीनों की तीनों चीजे एक दूसरे से related है लेकिन एक दूसरे में पूरी तर का हो सकता है second में ये हो सकता है कि जो दो चीजे होते हैं वो एक चीज के अंदर include हो सकती है जब दो समुच्चे एक समुच्चे से पूर्णत संबंधित हो यानि कि दो चीजे हमारी एक चीज के अंदर पूरी रूप से including हो लेकिन वो जो दोनों के दोनों चीजे वो अलग ह देखिए इसमें हम एक example देखते हैं उससे आपको बिल्कुल समझ में आ जाए जैसे मेज और कुर्षी दोनों अलग अलग चीज़े हैं कुर्षी है कुर्षी के उपर हम बैठते हैं मेज है मेज के उपर हम कुछ समान रखते हैं इस तरह से देखा जाए मेज और कुर्षी है दोनों के दोनों अलग चीज है लेकिन ये दोनों के दोनों चीजे क्या है दोस्तों ये हमारी फरनीचर के अंदर इंकलूड होते है फरनीचर के अंदर आती है ठीक है तो इस तरह से हम इनको कह सकते हैं और आगे दोस्तों आगे हमारा तीसरा तीन नमबर पे इसके अंदर क्य दो चीजे वो एक दूसरे से भी related हो सकते हैं यहां पे हम देखते हैं जैसे इस तरी मा बहन यहां पे दिया है अब देखिए मा और बहन जो है वो दोनों के दोनों क्या है ओरते हम कहे सकते हैं और एक जो देखी एक चीज ओर है कि बहन जो है वो मा भी हो सकती है और जो मा है वो बहन भी हो सकती है जैसे हमारे घर में होता है जैसे हमारी बुआ है तो वो क्या है वो मा भी है और वो बहन भी है इस तरह से ये दोनों की दोनों एक दूसरे से रिलेटिड है और ये दोनों की दोनों पूर्ण रूप से क्या है इस्त यह देखिए एक मिनट फोर नमबर पे अब देखिए एक समुच्य दूसरे समुच्य से पूर्णत संबंधित हो था तीसरा समुच्य दोनों समुच्यों से आंसिक रूप से संबंधित हो अब इसमें देखिए एक चीज हो सकती है वो दूसरी चीज के अंदर पूरी तरह से इ विवाहिते दिया है अब देखिए जो किर्केट खिलाडी है ये क्या होते दोस्तों किर्केट खिलाडी चाहिए किसी भी कंट्री का हो किर्केट खिलाडी वो खिलाडी ही होगा सारे के सारे किर्केट खिलाडी के अंदर आते हैं ये बात हमने देख ली और यहां पे हैं विव किर्केट के खिलाडी हो सकते हैं तो यह कुछ हद तक हम कह सकते कि यह related है लेकिन पूरी तरह से हम नहीं कह सकते कि विवाहित जो व्यक्ति या ओरत है वो खिलाडी या किर्केट की खिलाडी होगी ठीक है अगला देखते है टाइप फाइव इसके अंदर क्या होता है कि तीन जो समुच्चे है तीन जो सरकल है हमारे तीन जो चीजे है वो एक दूसरे से कुछ-कुछ related हो सकती है पूरी की पूरी related ना हो लेकिन कुछ हद तक related हो सकती है जैसे यहाँ पे हम देखते हैं कि पु पूरुसों में से कुछ पूरुस क्या है इंजीनियर है ठीक है यहाँ से आई बात समझ में यानि कि जो डॉक्टर है डॉक्टर कुछ डॉक्टर पूरुस है और कुछ पूरुस क्या है इंजीनियर है तो यह सारी की तीनों की तीनों चीजे एक दूसरे से related है और आगे दे इसके अंदर ये है कि जैसे हम तीनों चीज मान के चलते हैं कि जो यह यहां पे तीन चीज दिये है यह हो सकता है इंजिनियर और डॉक्टर के अंदर संबंद ना हो कुछ इंजिनियर डॉक्टर ना हो यह बात हो सकती है लेकिन यहाँ पे इन्हों ने क्या कहा है कि तीनों के तीनों एक दूसरे से related होंगे ही होंगे यहाँ पे संभावना है और यहाँ पे होंगे ही होंगे तो यह देखे जैसे पुरुस, वकील और लेखक अब देखे पुरुस दे दिया पुरुस लेखक पुरुस भी तो होंगे और पुरुस क्या होंगे वह वकील भी होंगे तो ये तीनों की तीनों चीज़े एक दूसरे से रिलेटिड होगी ही होगी ठीक है तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे वेंड डाइगराम में बहुत से एक्जामपल है ये दोस्तों आप एक बार देख लेना सभी देख लेना क्योंकि अगर मैं सारी चीज़े कराने लग गया तो ये वीडियो बहुत लंबी बन जाईगी और वैसे बिलकुल असान है कोई ऐसी दिक्कत वाली भात नहीं है इसके अंदर आप ये देख लेना हाँ एक ये जैसे उधान 11 देख लेते हैं इसके अंदर ये कि कई चीज़े ऐसी होते जिनका आपस में कोई लेना देना नहीं होता बिलकुल अलग हो सकती है होती ही होती नहीं हो सकती है ऐसा वेन डाइग्राम भी हमारा वन सकता है जिनके अंदर तीनों की तीनों चीज़े बिल की कोशिश करेंगे देखिए इसमें ये कहा है कि अधार वाक्य में क्या कहा है सभी संत धार्मिक होते हैं तो सबसे पहले हमने एक संत का सरकल ड्रो कर लिया उसके बाद सभी के सभी जो संत होते वो दोस्तों क्या होते है धार्मिक होते ये इसने बात यहां पर कह दी अब इसक का जो है दोस्तों वो वेन डाइगराम इस तरह से बन सकता है ये देखिए कुछ इमानदार लोग संत होते हैं तो ये हमने इमानदार लोग ये एडी लिख दिया मैंने इमानदार लोग कुछ इमानदार लोग संत होते हैं अब देखिए अब इसके बेस पे हमें अंसर देखन अब देखी यहाँ पर एक एक कोशन पर हम बात करके देख लेते हैं कि सभी संत इमानदार होते हैं क्या हम यह कह सकते हैं दोस्तों और एक चीज मैं बता दू कि हमें केवल और केवल कोशन के निशार चलना है दोस्तों अगर question में ये कहा जाए ना कि सभी के सभी सादू चोर होते हैं तो वो हमें मानना पड़ेगा अधार वाक्य हमें देखना है दोस्तों most important चीज ये है अधार वाक्य में अगर ये कहा जाए कि सभी के सभी चोर धार्मिक होते हैं तो वो हमें मानना पड़ेगा जो भी कहरा वो हमें मानना पड़ेगा, ठीक है अधार वाक्य में, तो अब देखिये, अधार वाक्य से ही हमारा निस्कर्श निकलेगा, हम अगला देखते हैं कुछ संत इमानदार होते हैं, तो ये भी हम पूरी तरह से सही नहीं कह सकते, अंसिक रूप से इसको सही कह सकते है और एक चीज़ और मैं बतादो कि इस तरह के जो कोशन होते हैं उसमें हमें जो definite तरीके से पता हो दोस्तों वही चीज़ हमें डिकलेर करने हैं वही उसका answer आएगा ये नहीं कह सकते कि संभावना वाला जो answer वो हम नहीं देंगे अब देखिए option number C है कुछ इमांदार लोग धारमिक है अब ये बात हमें सोचना जरूरी है इस पे ध्यान दीजिए कि कुछ इमांदार लोग धारमिक है अब ये देखिए ये जो हमने डुरो किया था यहाँ पे तीन सरकल किये थे ये देखिए कुछ इमांदार लोग है और धार्मिक का सरकल है तो इमानदार और धार्मिक में ये देखे ये जो पोर्षन है दोस्तों ये common आ रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ कुछ इमानदार लोग है वो क्या होते हैं धार्मिक होते हैं तो इस तरह से दोस्तों ये कोशन बिल्कुल असानी से कर शकते हैं आप और आगे हम और कोशन करने की कोशिश करते हैं उनसे आपको बिल्कुल असानी से समझ में आ जाएगा एक बार में किसी को अच्छे से समझ में सायद ना आए तो चलिए अब हम अगला कोशन करके देखते हैं ये कोशन नमबर हमारा दिसंबर 2014 में आया था इसमें देखिए धारवा के सभी कुत्ते सतंधारी है तो सबसे पहले हम कुत्ते लिख लेते हैं यहां पे हमने कुत्ते लिख लिए और सतंधारी यानि की जो दूद पिलाते हैं अपने बच्चों को तो यह लिख लिए हमने सतंधारी यहां पे यह हमने एस लिख लिए और एक बात फिल दोबारा मैं कह रहा हूँ की हमें केवल इनके अधार वाके के अनुशार चलना है रियल लाइफ में क्या होता है वो हमें कुछ नहीं देखना ये लिख लिया अब उसके बाद कोई बिल्ली कुटा नहीं है कोई भी बिल्ली जो है वो कुटा नहीं है तो ये हमने बिल्ली लिख ली दोस्तों यह हमने बिल्ली लिख ली और यह हमारा कुटा हो गया अब देखी यहाँ पर एक चीज ध्यान देने वाली है यह जो हमारा गराफ है दो तरीके से बन सकता है दोस्तों दोनों मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ यह देखी एक तो हमारा यह बना चली है यहां पे ठीक है एक तो यह बन सकता है हमारा और दूसरा जो है वो किस तरह से बन सकता है वो ऐसे बन सकता है जैसे यह हमने कुत्त लिख दिया यह हमने बिली लिख दी और यह हमने सतंधारी लिख दिया यह ग्राफ भी इसका बन सकता है क्योंकि इसने एक बात कही है कि सभी क सारे सतंधरी यहां पर हमने लिख दी और इसमें भी हमने लिख दिया कि सभी जो कुते वो सतंधरी है यह लिख दिया अब आगे है कि कोई बिल्ली कुता नहीं है तो इसमें देखे यहां भी कोई भी बिल्ली कुता नहीं है लेकिन हमें यह नहीं पता कि जो बिल्ली है वो सतं सतंधरी है या नहीं है यह हम संभावना लगा रहे हैं कि यह इस तरह भी ग्राफ बन सकता है तो यह दोनों ग्राफ हमने एक वर ड्रो करके देख लिए अब देखते हैं जो हमारे निसकर्स है निसकर्स में ऐसा कौन सा निसकर्स है जो बिलकुल 100% सही होगा ठीक हमें निसकर् अब देखिए इसमें देखते हैं कोई बिल्ली सतंधारी नहीं है अब देखिए कोई बिल्ली सतंधारी नहीं है तो यह हम अच्छे तरीके से नहीं कह सकते दोस्तों क्यूंकि हमने अभी आपे दो ग्राफ बना के देखिए अगर ग्राफ एक ही बात करें तो इसमें कह सकते गोई भी बिल्ली वो सतंधारी नहीं है अच्छे तरीके से कोई decision नहीं ले सकते हैं हम संभावना लगा सकते हैं हाँ ऐसा हो सकता है कोई भी बिल्ली वो सतंधारी नहीं है संभावना उपर नहीं चलना हमें 100% गौतार मिले अपनी उसी को right करना है अब आगे देखते हैं कुछ बिल्ली सतं धारी है तो वह यहां से बन सकता है दोस्तों कुछ बिल्ली सतं धारी है लेकिन अब बात फिर आरी है कि हमें संभावनाव पर नहीं चलना अगली बात आती है कोई बिल्ली कुता नहीं है अब ये देखे ये बिल्कुल सही बात है दोस्तों ये 100% बात सही है क्योंकि इसने ये कहा है कि कोई बिल्ली कुता नहीं है और यहां पे कोई कुता बिल्ली नहीं है तो दोनों की दोनों जो बात है वो बिल्कुल सेम है एक पोड़ी सी ओट पटांग तो है, यानि कि यहां पे इनोंने बिली कुता नहीं कह दिया और यहां पे कुता बिली नहीं है, तो बात तो एक यह दोस्तो जो सब्द है वो आगे पीछे कर दिये, तो उप्षन नमर जो थ्री है दोस्तों वो अपना सही हो सकता है, एक इस पे टि क्योंकि यहाँ पे इन्हों ने यहाँ पे दे दिया सभी कुत्ते सतंधारी है तो यहाँ से इसका क्या आर्थ निकलता है कि कोई कुत्ता गैर सतंधारी नहीं है तो इसका जो right answer होगा दोस्तो 3 और 4 यानि कि इसका C जो answer है दोस्तो वो इसका right answer हो जाएगा और दोस्तो अगर आपको कोई भी बात समझ में नहीं आते तो आप हमें what's up message कर सकते हैं आप हमारा paid group join कर सकते हैं उसमें हम आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाते हैं कोई भी बात आपको समझ में ना आए तो चलिए अब हम अगला question करके देखते हैं उससे आपको और भी अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा यह हमारा जून जुलाई 2016 में आया था यह question आप करके देखना दोस्तों मैं आगे और question करवा देता हूँ जैसे जो हमारे 2017 में या 18 में जो question आये वो करके मैं दिखा देता हूँ आपको यह हमारा अगस्त हाँ यह question हमारे लिए करना जरूरी है दोस्तों यह देखिए अगस्त 2016 के अंदर यह question आया था और यही question हमारा यह देखिए नौमबर 2017 के अंदर आया था यहाँ पर आप देख सकते हैं नौमबर 2017 में सभी चमगादर सतन पाई होते कोई भी पक्सी चमगादर नहीं होता यह है और यहाँ पर यह देखिए अगस्त 2016 में भी यही बात कही है सभी चमगादर सतन पाई होते है पक्सी चमगादर नहीं होते तो बात से हैं है दोस्तो question एक है लेकिन अलग-अलग year में दिये हुए है तो आप देख सकते हैं कि डिट्टो कोपी question भी repeat होते है question paper के अंदर लेकिन आपने साइद आज तक ये बात note नहीं की होगी तो आज से ये बात note करके चलिए दोस्तो आपके लिए old paper करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इनमें सब बहुत question डिट्टो कोपी repeat होते हैं चलिए अब हम ये question करने की कोशिश करते हैं इसमें देखिए इसमें क्या कहा है कि सभी चमगादर सतन पाई होते हैं और सतन पाई का ये अभी हमने ये किया था ये देखिए कुत्ते वाला भी किया था तो सतन पाई से तीन कोशन हमारे अभी तक आ चुके हैं आगे भी इनके आने के संभावना है तो एक बार फिर ये कर लेते हैं अब देखिए इसकेंदरी ये कहा है क्या कहा है सभी चमगादड सतन पाई होते हैं तो ये हमने कहा कि सभी चमगादड सबसे पहले हमने चमगादड सी चमगादड को सी से ड्रो कर लिया सभी चमगादड स पक्सियां चमगादर नहीं होते अब पक्सी पक्सी हमने यहाँ पर अब देखी पक्सिया वो चमगादर नहीं होते तो इसके इसका ये बन सकता है दोस्तों ये बन सकता है ये हमने लिख दिया पक्सी पी पक्सी ये वो चमगादर नहीं होते एक तो इसका ये बन सकता है दोस पे ऐस सतन पाई और यहाँ पे हम पक्षी लिख सकते हैं तो यह भी यही बात कहरा दोस्तों चमगाधर और पक्षी इन दोनों का कोई relation नहीं है यहाँ पे इन्होंने काई कि सब पक्षिया चमगाधर नहीं होते तो चमगादर और पक्सी को हमने बिलकुल अलग कर दिया और ये जो ग्राफ नमबर एक है इसमें भी चमगादर और पक्सी को हमने अलग कर दिया बिलकुल यहाँ पे आप देख सकते कोई रिलेशन इनके अंदर नहीं है लेकिन पक्सी और सतन पाई इनके अंदर relation में भी सायद हो सकता है हमें पता नहीं है ये बात इन्होंने यहाँ पे कलियर नहीं कि इस सतन पाई और चमगादड के बारे में कलियर बात इन्होंने नहीं की है और इसका जो दूसरा है ये ऐसे भी हो सकता है सतन पाई और पक्सी के बीच में अब देखिए अब हम इसका answer ड्रो करने की कोशिस करते हैं अब देखिए पक्सिया सतन पाई नहीं होते अब देखिए पक्सिया जो है सतन पाई नहीं होते ये बात हम नहीं कह सकते दोस्तों होते हैं नहीं होते ये हम 100% नहीं कह सकते क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते कि हमने दोनों तरह के ग्राफ बना सकते कि क्या सही होगा क्या गलत होगा अब हम अगला देखते हैं चमगादर पक्सी नहीं होते यह बात बिलकुल 100% राइट दोस्तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इन्होंने कहा है कि पक्सी है चमगादर नहीं होते तो इसका मतलब यह है कि चम गादड है वो भी पक्सी नहीं होते यहाँ पर यह जो 20 ओप्सन दोस्तों यह 100% accurate बात कह रहा है तो एक तो यह बी एक बार माल लेते हैं भी इसका सही होगा अब देखते हैं अगला सभी सतनपाई चम गादड होते हैं अब यह देखी यह बात भी हम 100% सही नहीं कह सकते क्यूंकि सतनपाई और चम गादड के बारे में हमने यहाँ पे कुछ नहीं पढ़ा इन्होंने यहाँ पे कुछ अच्छे तरीके से नहीं बताया हम कितना है कि वो यह संभावना लगा सकते लेकिन संभावना इस तरह के कोश्चन में नहीं चलती तो C है वो हम नहीं कह सकते अब आप्सन नमबर D आता है कुछ सतनपाई चम गादड होते हैं अब देखी यह बात ध्यान देने वाली है कि कुछ सतनपाई अब यह देखी यह सतनपाई है यह जो सरकल है हमारा कुछ सतनपाई चम गादड होते हैं तो यह बात इसकी बिलकुल सही है दोस्तों कि यहां पे हमने यह देखा कि सारे के सारे जो सम गादड है वो सतनपाई होते हैं इसका उल्टा क्या होगा कि कुछ सतन पाईजों होते हैं इस चीज़ को आप थोड़ा साथ ध्यान दे के समझना और आपको बिल्कुल असानी से बात समझ में आ जाई ही तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तो बी और डी यानि की option number two इसका आंसर हो जाएगा तो इस तरह स दोस्तो बिल्कुल असानी से ये question कर सकते हैं आप और अब क्या करते हैं अब हम अगला question करने की कोशिश करते हैं और ये जो question है दोस्तो ये question आप खुद करना और question number 29 का answer आप मेरे को सभी बताना comment box के जरीए कि इसका answer क्या आएगा ये question मैंने आपको अभी करवाया है ठीक ह ये question आप करके बताना मेरे को और चलिए दोस्तो अब हम अगला question करके देखते हैं ये question हमारा December 2018 के इंदर आया है ये देखे इन्होंने का है कि some flower are red तो सबसे पहले हम इसका जो graph है वो draw कर लेते हैं some flower यानि कि सबसे पहले हम कुछ flower red है ये हमने एक मिनिट रुके इसका बड लिए ये flower है some flower are red ये हमने red लिख लिया ये red इस तरीके से ठीक है उसके बाद में all roses are flower all roses ये बात कह रहा है सभी के सभी rose है वो हमारे flower है RS लिख लिए मैंने roses को flower लिख लिए अब आगे इसका जो conclusion है वो देखते हैं क्या है इसने कहा है कि option number एक जो दिया है some roses are red तो ये बा कह सकते दोस्तों कि जो हमारे roses है कुछ roses वो red होंगे ये बात हम नहीं कह सकते 100% तरीके से नहीं कह सकते अगली है दोस्तों some red things are flower ये कह रहा है कि कुछ लाल वस्तुए flower होती है ये बात इसकी बिलकुल सही है दोस्तों क्योंकि यहां पे हमने पढ़ा है कि some flower are red यानि कि कुछ लाल चीजे हमारी फूल होती है तो ये इसकी बात बिलकुल 100% right होगी अब देखते अगला question some flower are roses some flower ये देखे some flower और roses ये बात भी 100% सही होगी क्योंकि इसने यहां पे कहा है कि all roses सारे के सारे जो rose है गुलाव के फूल है वो हमारे क्या होंगे flower होंगे तो इसका मतलब ये है कि कुछ जो flower है वो हमारे red sorry कुछ जो flower है हमारे वो गुलाव के फूल होंगे तो हमारा option number 3 है ये भी हमारा सही हो जाएगा अब अगला देखते all roses are red ये बात हम बिलकुल नहीं कह सकते दोस्तो all roses are red नहीं कह सकते क्योंकि हमने यहां पे red और roses का अच्छे से define नहीं किय हुआ हिनों ने हाँ इसमें हम संभावना लगा सकते लेकिन संभावना नहीं चलेगी तो इसका जो right answer है दोस्तों वह हमारा ये हो जाएगा बी एंड़ सी ओनली इसका answer हो जाएगा तो दोस्तों इस तरह से आप बिलकुल असानी से question कर सकते हैं और दोस्तों अगर आपको हम अने वाली वीडियो को सानी से देख सकें थैंक्यू दोस्तों हर।